बिहार में शराबबंदी हटाने से पहले, शराब चालू करने से पहले एक एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। अभी इस एक्सपेरिमेंट का नतीजा क्या आने वाला है और बिहार सरकार का क्या प्लान है, नए डीजीपी आलोक राज और नए मुख्य सचिव अमृतलाल मीना का प्लान क्या है, सब कुछ आज के इस रिपोर्ट में डिकोड होने वाला। इस रिपोर्ट को पूरा देखें और आप यकीन मानिए, इस रिपोर्ट में कही गई एक एक बात आगे चल के सटीक साबित होने वाला है। इस रिपोर्ट की चर्चा करें इससे पहले आपको थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे। नीतीश कुमार जब बिहार में शराबबंदी लागू किए तो कई तरह के एक्सपेरिमेंट उस समय भी बिहार में किया गया। एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट फेल होता गया और शराबबंदी कानून में बदलाव होता गया। बदलाव होते होते जो नीतीश कुमार शराब पीकर मरने वाले के खिलाफ इतना ज़बरदस्त बोले थे विधानसभा में, जिसके कारण उनकी आलोचना भी हुई थी, और वही नीतीश कुमार बाद में मान जाते हैं और जहरीली शराब, नकली शराब पीकर मरने वाले परिवार को मुआवजा देने को तैयार हो जाते हैं। इसके बाद बिहार के कानून व्यवस्था पे बात आती है, समीक्षा बैठक करते हैं डीएमएसपी के साथ, और इसके बाद डीजीपी का यहाँ से ट्रांसफ़र होता है और ट्रांसफ़र होने के बाद नए डीजीपी आते हैं। नए डीजीपी आते हैं, ये अपना पदभार संभालते हैं। इसके बाद नीतीश कुमार से जाकर मिलते हैं और इसके बाद बयान देते हैं मीडिया में आकर कि हम बिहार को नशा मुक्त और भय मुक्त और बिहार में बिल्कुल कानून का राज स्थापित करना चाहते हैं। इसके बाद मुख्य सचिव और इन सब का एक बहुत ही सीक्रेट मीटिंग चलता है, जिसमें बिहार का भविष्य तय, आप मान सकते हैं कि भविष्य तय होता है कि बिहार को कैसे चलाना है। बिहार काफ़ी बदनाम है और ख़ासकर बालू माफिया और भू माफिया, ये दो माफिया बिहार में ख़त्म नहीं हुआ था कि तीसरा माफिया पैदा हो गया, शराब माफिया। और शराब माफिया के आतंक खत्म करने का प्लान बनाया जा रहा है और ये जो ज़मीन सर्वेक्षण का काम बिहार में चल रहा है, इससे भूमि माफिया के भी कमर टूटेगा। अब बात करते हैं बिहार में एक्सपेरिमेंट क्या किया जा रहा है शराबबंदी हटाने से पहले, बिहार में शराब चालू करने से पहले। आपको बता दें कि नीतीश कुमार 2024 के इलेक्शन से पहले क्या फैसला लेंगे, ये तो अगले रिपोर्ट में पता लगेगा, लेकिन उससे पहले नीतीश कुमार, डीजीपी साहब और मुख्य सचिव, इनका प्लान है कि पहले हम बिहार में शराबबंदी पे एक बार कोशिश कर कर देखें। कोशिश क्या? कि शराबबंदी सफल बनाएँ। देखिए, अगर शराब चालू होगा तो नीतीश कुमार को ये कहना पड़ेगा कि शराबबंदी हमने इसलिए किया था कि बिहार नशा मुक्त हो, लेकिन कुछ लोग गड़बड़ करते रहे, इसीलिए सफल नहीं हो पाया। अब नीतीश कुमार अकेले सब जगह जाकर शराब बंद तो नहीं कर सकते हैं, अधिकारियों को जिम्मेवारी दी, अधिकारी नहीं माने और भ्रष्टाचार हो रहा था, इसलिए शराबबंदी हटा दिए। और अगर शराबबंदी जारी रखेंगे तो फिर ये कहेंगे कि नए डीजीपी आए हैं, इसीलिए थोड़ा सा वक्त दीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम पूरी तरह से इस पर कंट्रोल करेंगे और शराबबंदी सफल होगा, एक भी बोतल बिहार में नहीं आएगा, नहीं बिकेगा। लेकिन ये एक्सपेरिमेंट बिहार में सफल होने वाला नहीं है। अगला एक्सपेरिमेंट क्या है कि नए डीजीपी और मुख्य सचिव मिलकर ये पूरा प्रयास कर रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी सफल हो, जो आठ वर्षों में नहीं हो पाया बिहार में। अगर वो ये दोनों मिलकर सफल कर देंगे तो एक बहुत बड़ा क्रेडिट के हकदार होंगे और साथ ही 2025 से पहले नीतीश कुमार को भी इसका फायदा मिलेगा। लेकिन ये उतना आसान नहीं है जितना आसान आप समझ रहे हैं। अब यहाँ पे किया क्या जा रहा है, पंद्रह जिलों का एसपी और लगभग उनतीस आईपीएस अधिकारी को बदली किया गया है, ट्रांसफर इधर से उधर। ये सब एक्सपेरिमेंट का एक हिस्सा है। यानी ये जो चैन है, शराब डिलीवरी का चैन, ये तोड़ने का कोशिश है। होता है ना कि कोई अफसर थाना इंचार्ज से लेकर एसपी, डीएम एक ही जगह पे रहते हैं दो तीन वर्षों तक, तो एक गढ़ बन जाता है। जितने भी इलाके के जो उस टाइप के लोग होते हैं, जो आप समझ रहे हैं, उनसे संपर्क बन जाता है और वो खुद संपर्क आकर करते हैं कि हम इस इलाके में हैं, आपसे पहले जो अधिकारी आए थे उनके साथ हमारा ये रिलेशन था। और इस तरह से उनका मन टटोल कर ये देखने का, तोलने का प्रयास होता है कि क्या इनको मैनेज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो इस चैन को तोड़ने का ये प्रयास है, अदला बदली करने का। लेकिन क्या ये चैन टूटेगा?
और देखिए, बिहार में अगर शराबबंदी को सफल बनाना है तो ये चैन तोड़ना पड़ेगा कि जो सेटिंग है, अपराधी, शराब बेचने वाले, शराबबंदी बिहार में शराब बेच रहे तो अपराधी कहे जाएँगे। तो शराब माफिया और जो भी अपराधी किस्म के लोग हैं, इन सबको अगर जो सेटिंग है, जो चैन है, उसे तोड़ना है तो ये ट्रांसफ़र ज़रूरी है। लेकिन ट्रांसफ़र ऐसी जगह हो कि सचमुच चैन टूटे और अपराधियों को समझने में, अधिकारियों को समझने में वक्त लगे। लेकिन इसका रिजल्ट क्या होगा? असली, सबसे असली जो विषय है चर्चा का, जो सवाल है, वो है कि ये सब करने से रिजल्ट क्या आएगा। तो देखिए, रिजल्ट वही आएगा जो पिछले आठ वर्षों से आता रहा है। लेकिन नए डीजीपी हैं, नए मुख्य सचिव हैं और सरकार की तैयारी है 2025 की, तो एक्सपेरिमेंट भी होगा, कोई रोक नहीं सकता इसको। और ये करके देखेंगे, इनको यकीन नहीं है कि बिहार में शराबबंदी को सफल भी बनाया जा सकता है या सफल नहीं बनाया जा सकता है। इनको यकीन नहीं हो रहा है दोनों चीज़ों पे। अगर सफल हो जाएगा तो क्या वाकई बिहार में ये संभव संभव है? और अगर सफल नहीं होता है तो भी इनको यकीन नहीं कि कैसे नहीं सफल होगा। तो सवाल ये है कि नए डीजीपी हैं और ये अपना रौब दिखाएंगे, कोशिश करेंगे और कोशिश कर भी रहे हैं, लेकिन नतीजा क्या आएगा ये हम आज ही आपको बता देते हैं कि अधिकारियों को ट्रांसफ़र करने का मतलब चैन तोड़ना नहीं होगा। जो पुराने अधिकारी होते हैं उनसे संपर्क करके ये पूरा डेटा कलेक्ट कर लेते हैं कि यहाँ पे कौन है, कैसा है और कैसे चलना है। और जो नए अधिकारी आएंगे उनसे कैसे सेटिंग करना है, ये अपराधियों को भी, शराब माफिया को भी अच्छी तरह से पता है। तो कैसे संभव है ये? संभव है क्या? लेकिन अब देखना ये है कि इस एक्सपेरिमेंट का नतीजा क्या आता है। हमने तो आपको एक अनुमान बताया और सच्चाई ये है कि बिहार में माफिया का जो जड़ है वो इतना मजबूत है कि इसे हिलाया नहीं जा सकता है। जिस थाना के अंतर्गत एक बालू घाट आता है उस थाना इंचार्ज का कमाई साल के पाँच से आठ करोड़ का होता है, सिर्फ एक थाना इंचार्ज की कमाई। अब आप समझ लीजिए कि जो बालू माफिया है उसकी कमाई कितनी होती होगी और वो किसको मैनेज कर सकता है, आप समझ सकते हैं। और ये जो बड़े-बड़े नेता इलेक्शन लड़ने के लिए लाखों करोड़ों खर्च करते हैं, वो इन्हीं लोगों से लिए गए पैसा को खर्च करते हैं चुनाव में और इसके बाद पाँच वर्षों तक इनको संरक्षण देते रहते हैं। और ये बात सिर्फ शराब और बालू माफिया, भू माफिया पे ही लागू नहीं होता है। चाहे जिस किस्म का अपराधी हो, बड़ा अपराधी जिसका एक अपना लेवल है, एक स्टेटस है, ऐसे लोगों को नेता लोग संरक्षण देते हैं। और जो जितना बड़ा अपराध करे राजनीति पार्टी में उसका कद उतना ही बड़ा भी होता है। अगर वो राजनीति में आ जाए तो उसका कद उतना ही बड़ा होता है। तो नए डीजीपी और मुख्य सचिव को ये जो कर रहे हैं एक्सपेरिमेंट, इसके लिए थोड़ा वक्त देना चाहिए। और इसके बाद आने वाला जो वक्त है दशहरे का, दशहरा जो त्यौहार आने वाला है, इस त्यौहार में बिहार के अंदर कितना शराब पे कंट्रोल होता है, इसी से सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा कि क्या नए डीजीपी, नए मुख्य सचिव और बिहार सरकार का प्लान सक्सेस होगा या नहीं होगा। बस थोड़ा सा वक्त बचा है, इसी में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आने वाले जो इलेक्शन है उसमें क्या मुद्दा होने वाला है, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और अगला अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लें। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.